जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel RS education center पर। साथियों, बात करने वाले हैं delhi police constable भर्ती 2023 के दस्तावेज सत्यापन के बारे में। डॉक्यूमेंट क्या-क्या चाहिए इसके रिगार्डिंग आपको वीडियो मिल चुका है। इसके साथ में जो आपको बाकी जो फॉर्म है वो कैसे भरने हैं इसके बारे में जानकारी दी जा चुकी है पहले ही। एक लास्ट जो फॉर्म आपका बचा हुआ है जिसके बारे में जानकारी आपको देनी है वो है आपका साथियों एग्रीमेंट, जिसके संबंध में आपके काफ़ी डाउट हैं कि क्या ये अभी भरना है, अगर अभी भरना है तो इसमें डिटेल्स क्या-क्या फिलअप होंगी, इसमें साइन किसके होंगे, या फिर वहाँ पर न्यू पुलिस लाइन्स जो आपका दिल्ली में आपको जहाँ पर बुलाया गया है वहाँ जाकर ये फॉर्म फिलअप करना है। तो कंप्लीट जानकारी यहाँ पर साथियों आपको मिलने वाली है, कोई भी डाउट आपके मन में नहीं रहने वाला है। कुछ गलतियाँ जो कंडक्ट करते हैं वो गलतियाँ आपको नहीं करनी है, वो भी आपको इस सेशन में बताने की पूरी कोशिश करूंगा। तो सेशन को अंत तक जरूर देखिएगा और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि कॉम्पिटिशन एग्जाम से संबंधित हर ऑथेंटिक न्यूज आपको सबसे पहले मिल सके। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आपके एग्रीमेंट फॉर्म के बारे में। एग्रीमेंट फॉर्म में साथियों आपको कुछ डिटेल्स फिलअप करनी है। यहाँ पर क्या है कि आपका एक अनुबंध होगा दिल्ली सरकार या यूँ कहें कि delhi police के साथ में आपका एक अनुबंध होगा जहाँ पर आप अपनी सेवाएं देंगे। इस पे सबसे पहले तो ये है कि जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन है वो आपने अच्छी तरीके से पढ़ लिए हैं, ठीक है। इसमें आप जो साइन करके देंगे इसके बाद में आप ये ना नुकर नहीं कर सकते कि मेरे को कुछ बताया नहीं गया था। तो जितने भी रूल्स एंड रेगुलेशन है पुलिस के, delhi police के, वो साथियों आपने अच्छे से पढ़ लिए हैं। उसके बाद में ही आप इस अनुबंध पर साइन कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपका मैंने पहले ही बताया कि एक डमी कैंडिडेट हमने ले रखा है, उस कैंडिडेट का नाम है राहुल। तो यहाँ पर सबसे पहले जो भी कैंडिडेट का नाम है उसके साइन हो जाएंगे और उसके बाद में साथियों यहाँ पर स्टार्ट होती है डिटेल्स। तो यहाँ पर जिस भी तारीख को आप ये भर बनवा रहे हैं, सबसे पहले तो एक चीज़ और क्लियर कर दूं कि ये फॉर्म आपको अभी भर के लेके जाना है, वहाँ जाकर आपका कोई फॉर्म फिलअप नहीं होगा। तो यहीं से ही आप ये बनवा कर लेकर जाएँ। तो सबसे पहले क्या करना है कि यहाँ पर आपकी डेट आ जाएगी जिस भी डेट को आप बनवा रहे हैं, ठीक है। ये छब्बीस तारीख को फॉर्म भरा हुआ है, अगर आप कल बनवा रहे हैं तो कल की डेट यहाँ पर डेट मेंशन कर दीजिएगा। इसके साथ में साथियों जो आप किस कौन सा डे है और यहाँ पर आपका मंथ और आपकी ईयर यहाँ पर आपका आ जाएगा। इसके बाद में कैंडिडेट का नाम आ जाएगा। कैंडिडेट का नाम यहाँ पर राहुल कुमार है फॉर एग्जांपल, और उसके पिताजी का नाम आ गया। इसके बाद में यहाँ पर आपका एड्रेस आ जाएगा, विलेज, तहसील, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट, पिन कोड, पूरा एड्रेस यहाँ पर आप डाल दीजिएगा। और जिस पद पर आप चयनित हुए हैं, यानी आप कांस्टेबल के लिए हम बात कर रहे हैं स्पेशली, तो यहाँ पर कांस्टेबल का आप यहाँ पर मेंशन कर दीजिएगा। इसके बाद में जो अगली डिटेल फिलअप करनी है, यहाँ पर देखिए पुलिस ऑफिसर का जो नाम है ये साथियों यहाँ पर कैंडिडेट देखकर थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे हैं कि पुलिस ऑफिसर का नाम डालना है, तो ये क्या वहाँ जाकर फॉर्म पुलिस ऑफिसर जो हमारा फॉर्म भरेगा उसका नाम आएगा? नहीं, बिल्कुल आपका नाम आएगा। और यहाँ पर आप कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव जो आपका पद है उसका नाम डालिए। और इसके बाद में साथियों जो आपका जो सिक्योरिटी रहेगा आपका, जो भी एक जमानती रहेगा आपका, ठीक है, जो आप अनुबंध कर रहे हैं उसका नाम डालना है। तो जो श्योरिटी रहेगा उसमें आप कोई भी दे सकते हैं। इसमें आपको एक चीज़ का खास करके ध्यान रखना है कि ये आपके परिवार का कोई सदस्य नहीं होना चाहिए, जैसे आपके माता पिता हो गए, आपके भाई बहन हो गए, ये कोई नहीं होना चाहिए। बाहर का कोई एक व्यक्ति होना चाहिए। वो हो सकता है आपके अंकल जी हो सकते हैं या फिर आपके कोई भी एक परिवार का सदस्य जो बाहर में, मतलब आपके ब्लड रिलेशन में वो नहीं होना चाहिए, बाकी कोई भी हो सकता है, ठीक है, मम्मी पापा और भाई बहन या फिर आपकी पत्नी या फिर आपके पति को छोड़कर ये होना चाहिए। तो यहाँ पर उस व्यक्ति का नाम आ जाएगा जिसको आप श्योरिटी बना रहे हैं, और उसके बाद में उनके पिताजी का नाम, यानी श्योरिटी के पिताजी का नाम और उनका एड्रेस, ठीक है, उनका पूरा एड्रेस यहाँ पर डाल देना है। इसके बाद में साथियों डिटेल्स देखिए, इसमें आपको अगर मैं फॉर एग्जाम्पल बताऊँ तो कि ये किसके बारे में पूछ रहे हैं, तो ये कुछ जानकारियाँ इसमें दी गई हैं कि delhi police के साथ आप अनुबंध कर रहे हैं कि यहाँ पर आप कम से कम प्रशिक्षण लेने के बाद कम से कम पाँच साल की सेवाएँ आप देंगे ही देंगे। अगर आप पाँच साल की सेवाएँ नहीं देते, उससे पहले इस पद से त्याग पत्र देते हैं, तो बिल्कुल आपको एक फ़ाइन या फिर यूँ कहें कि एक राशि है वो साथियों आपको डिपॉजिट करके आनी होती है। उसके संबंध में ही ये अनुबंध है। तो मिनिमम पाँच साल की सेवा के बारे में आप देख पा रहे होंगे कि मिनिमम आपको पाँच साल की जो सेवा है आपको देनी है। सर्विस आप मैक्सिमम कितनी करें वो आपकी एज पर डिपेंड करेगी, लेकिन आप मिनिमम पाँच वर्ष की सेवा है वो आपको देनी है, ये यहाँ पर मेंशन किया गया, इसके संबंध में ही अनुभव है। तो इसके बाद में जो ऊपर की डिटेल हमने फिलअप की, उसके बाद में कुछ डिटेल्स और फिलअप करनी है। तो जैसे ही आप नीचे चलेंगे तो यहाँ पर ये दूसरा पेज आता है और दूसरे पेज पर आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपका नाम आएगा, सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट, तो यहाँ पर राहुल है और पुलिस ऑफिसर में भी आपका ही नाम आएगा। यहाँ पर आप जब अनुबंध कर रहे होते हैं तो वहाँ पर आप एक पुलिस ऑफिसर बन चुके होते हैं, यानी आप एक कांस्टेबल या फिर ये ये कहें कि देखिए फॉर्म ये सबके लिए सेम निकालते हैं, तो यहाँ पर कोई हेड कांस्टेबल भी हो सकता है, सब इंस्पेक्टर भी हो सकता है, लेकिन आप कांस्टेबल पर चयनित हुए हैं तो कांस्टेबल राहुल कुमार आप यहाँ पर डाल सकते हैं। और इसके बाद में आपके रोल नंबर, जो भी रोल नंबर है वो आप डाल दीजिएगा। इसके बाद में जो आपने श्योरिटी बनाया है, जो मैंने यहाँ पर रमेश को बनाया है, तो आपने जिसको भी बनाया है उसका नाम, उनके पिताजी का नाम और उनका पूरा एड्रेस यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद में ये दो डिटेल हो गई। इसके बाद में दो विटनेस भी बनाने हैं। विटनेस साथियों वही आपके परिवार का सदस्य नहीं होना चाहिए, कोई भी आप बाहर का व्यक्ति आप विटनेस बना सकते हैं। उन विटनेस के यहाँ पर साइन होंगे साथियों दोनों के, और उन विटनेस के साइन के साथ में उनकी पूरी डिटेल रहेगी, यानी उनका नाम, उनके पिताजी का नाम, उनका पूरा एड्रेस, सेम यहाँ पर दूसरे विटनेस का नाम, उनके पिताजी का नाम और उनका पूरा एड्रेस यहाँ पर साथियों मेंशन करना है। अब जो सबसे लास्ट महत्वपूर्ण चीज़ बचती है, ठीक है, यहाँ पर आपको कि अब कैंडिडेट के मन में सवाल ये आता है कि ये यहाँ पर ही साइन हो गया, दिल्ली जाकर साइन होंगे, तो बिल्कुल नहीं, आप अपने ज़िले के जो मजिस्ट्रेट हैं आप उनसे ये साइन करवा सकते हैं, या फिर डिप्टी मजिस्ट्रेट हैं उनसे भी आप ये साइन करवा सकते हैं, जो भी अवेलेबल है साथियों उनसे आप ये साइन करवाइए, लेकिन ये साइन आपको करवा के लेकर जाने हैं, इसमें कोई मन में आपके शक शुबा नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर जो भारत के राष्ट्रपति हैं उनके बिहाफ पर ये साइन करेंगे, कौन करेंगे, यहाँ पर आपके ज़िले के मजिस्ट्रेट या डिप्टी मजिस्ट्रेट जिनसे भी आप ये साइन करवा रहे हैं वो साथियों यहाँ पर साइन करने वाले हैं। तो यहाँ पर साइन और उनका नाम आएगा और उनके साथ में उनकी जो मोहर लगेगी ऑफिस की वो यहाँ पर लगने वाली है, इस चीज़ का खास करके ध्यान रखें। इसके अलावा एक छोटी सी चीज़ मैं आपको बताना भूल गया था कि सभी जो डॉक्यूमेंट मैंने आपको बताए हैं पिछले वीडियो में, उन सभी डॉक्यूमेंट की आपके पास में तीन से चार कॉपी हर डॉक्यूमेंट की होनी चाहिए और इसके साथ में आपके पास में कम से कम पाँच या दस फोटोज आपकी नवीनतम जो फोटो हैं वो भी होनी चाहिए। और इसके साथ में साथियों आपके पास में आपके अकाउंट्स की जो डिटेल्स है, क्योंकि जब नौकरी करोगे तो आपके पास में अकाउंट में पैसा आने के लिए अकाउंट नंबर वगैरह, आपकी पासबुक की जो डिटेल्स है वो अकाउंट की जो डिटेल्स है वो आपके पासबुक में रहेंगी, तो वो भी आपके पास में रहेंगी। ये सब चीज़ें आपके पास में होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आपने फॉर्म का वीडियो नहीं देखा तो फॉर्म का वीडियो एक बार जरूर देख लीजिए। अगर आपने भर भी लिया है तो बिल्कुल आपको उसको चेक जरूर कर लेना चाहिए, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है जहाँ पर छोटी सी गलती साथियों आपको, देखिए नौकरी से तो बाहर नहीं होगे, लेकिन वो बोलते हैं ना कि परेशान आदमी जरूर हो जाता है, तो उस परेशानी से बचने के लिए दो वीडियो और है आपकी भर्ती से संबंधित, प्लेलिस्ट में जाकर आप उनको देख लीजिए, या उन दोनों वीडियो की लिंक मैं आपको इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाके देखेंगे, या आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आकर जा, जाकर देखेंगे तो वहां पर आपको इसकी लिंक मिल जाएगी, आप दोनों वीडियो देख लीजिएगा। तो जानकारी आपको कैसी लगी, इस भरे हुए फॉर्म की पीडीएफ भी मैं आपको टेलीग्राम पर उपलब्ध करवा दूंगा। Telegram channel RS education center के नाम से ही है, ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है, वहाँ से आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, उसके अकॉर्डिंग आप ये बनवा लीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद, जय हिंद। अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे थे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद, जय हिंद।